नमस्कार दोस्तों 12 मौंबार 1996 की शाम को भारत ग्राजधाई नए दिल्ली के इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सौधी अरब जाने के लिए सौधी अरब फलाइट नमबर 763 रेडी होती है अपने रन्वेपर इसमें यात्रा करने के लिए 312 पैसेंजर सवार ह है और इसके साथ 33 क्रू मेंबर भी साथ में है तो तीन लोग काक्पिट में हैं एक हैं पालेट और एक हैं को पालेट और एक हैं फलाइट इंजिनियर इसमें सवार सभी यात्री सौधी अरब जा रहे हैं नवकरी करने के लिए कोई जा रहा है हास्पिटलिटी का काम करने क के लिए तो कोई जा रहा है अपने आफिस के लिए दोस्तों इस西ते क की कैपटर है खालित वाल्ट सव्षिप जहाद लगव 15,000 खिट की उचाई पर उड़ रही है इस समय जहाद जो पहुंची है वो है चर्खी दादी नामक इस्थान पर जो हरिगाना का एक एरिया है छेत्र है दोस्तों इस चर्खी दादी छेत्र में लोग अपने खेतों में काम कर रहे हैं कुछ लोग आपनी जा रह होती है लोग इसको देखकर चाओ जाते हैं कि दिन में तारे कैसे दिग गए लेकिन दोस्तों दोचार मिनिट बाद जब आसमान से कुछ गिरता हुआ चीज नहीं दे आता है तो लोग समझते हैं आखे एक क्या है कुछ देर बाद समझ में आता है कि तो जहाज की टुपड दाधिन नामक इस्थान पर घटित तुनिया के सबसे बड़ी एपिएसन घटनाओं में से एक को दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्काइब कर लें ताकि आने वाले हमारे सभी वीडियो जो दी गई है यूटूब पर वह भी आपको प्रास हो सके ताकि आप उसकी वी जानकारी प्रास हो सके तो चलिए अपने कहानी पर वापस आते हैं जैसे कि मै जब चर्खी दाजरी नामक पर पहुचा रहता है दोस्तो इस टैंडिंग पाइंट की अलग ही कहानी है क्योंकि इसमें एक अन कहानी जुड़ती है एक अन एक फ्लाइट की जो प्लाइट आ रही है कजाकिस्तान से इस फ्लाइट का नाम है बोईंग के जड़ेट ऊनाइश तो साथ यह आ रही है कजाकिस्तान के सहर से और इसको जाना है भारत की राजधानी नई दिल्ली के इंद्रा गांडे इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी दोस्तो इस कजाकिस्तान की फ्लाइप में 37 मेंबर सवार हैं और इसके साथ 5 टूमेंबर और 727 वेपारी भी इस पर सवार ह हैं भारत में सूती वस्तर खरीदने के लिए इस बीवान के क्रेप्टेन है लेक जंडर जो की 44 वर्ष के हैं बहुत से अन्भवी हैं तो कजाकिस्तान से दिल्ली की फ्लाइप मात 3 गंटे 10 मिनट की है जब कजाकिस्तान से अपने फ्लाइप टेक आप करते हैं उसके बाद दिल्ली एटी सी से संपर्क कर लेते हैं और बताते हैं कि हम इस समय 35,000 फिट के उचाई पर उड़ रहे हैं दोस्तों इस समय दोनों दहास समाने चाल से अपने लच्छ की और बढ़ रहे हैं लेकिन दोस्तों एक खास बात है कि उस जवाने में 1996 में भारत का हवाई छेत जो मिलिटरी स्पेस में कोई सिवीलियन जहाज नहीं जा सकता है और सिवीलियन स्पेस में कोई मिलिटरी जहाज नहीं जा सकता है बीना किसी के परिमीशन से दोस्तों इसी के बीच एक पॉइंट पड़ता है जिसका नाम है लुनका पॉइंट सबसे पहले जो काजाकिस्तान से जहाज आ रही है 1907 इसको लुनका पॉइंट पे पहुचना रहता है ए लुनका पॉइंट दिल्ली से 327 किलो मीटर दूर पस्चिम मर् इस्थित है इस लुनका पॉइंट से होकर सभी जहाज को दिल्ली आना जाना होता था ताकि कोई विमान मिलिटरी स्पेस में ना जा सके ताकि कोई दुरघटना भी घट ना सके और कहा गया था लगभा कि एक लाक्स चांस में सिर्फ एक बार घटनाए घट सकती हैं दोस्तों कजाकिस्तान से आ रही विमान च्छा बस की 33 मिनट पर लुनका पॉइंट पर पहुच जाता है और दिल 1000 फिट के उचाई पर कर लो दूसरी तरफ दोस्तों जा रही है लुनका पॉइंट की तरफ फ्लाइट सौदी अरब 463 यह भी लुनका पॉइंट पर नहीं पहुची है जबकि कजाकिस्तान वाली फ्लाइट लुनका के पास पहुच कर और दिल्ली की तरफ आगे बढ़ रह हैं दोस्तों लुनका पॉइंट को लेकर एक और नियम हुआ करता था उस समय जो जहाद दिल्ली के लिए आ रहे हैं उनको सबसे उपर रहना होता था और जो जहाद दिल्ली से बाहर जा रहे हैं उनको नीचे होकर जाना होता था यानि जो जहाद आ रहा हो सबसे उपर रहे के उचाई पर कर लो बीके दत अपनी फ्लाइट की उचाई कर लेते हैं 14,000 फिट की उचाई तक लेकिन दोस्तों सब कुछ इस समय नारवल चर रहा होता है दोस्तों यहां पर एक प्राबलम आ जाती है कि कजाकिस्तान से आ रहे हैं फ्लाइट में एक गरबड़ी हो जाती है दिस्प्लेइबर दिखा रहा था कि उचाई 15,000 फिट पर है लेकिन कुछ और ही उचाई थी क्योंकि उचाई लगा था नीचे आ रही थी 14,000 फिट के उचाई तक और डिस्प्लेइबर 15,000 फिट के उचाई दिखाई दे रही थी इसकी वज़ा से पालेट समझ नहीं पाता और दोनों जहाज एक दूसरे के सामने आ जाते हैं और कुछी देर में फारी टक्कर हो जाती है और दोनों जहाज के पंक तूट जाते हैं टरवाइन इंजन तूट जाते हैं और नीचे गिनने लगते हैं उस देर बाद जहाज भी नीचे गिनने लगती है और जहाज के चाद ही है जब नज्दीक पास पहुंच आता है वस्तों देखते हैं जहाज के टुकड़ा आ रहा है उसके साथ कुछ लोग में गिर रहे हैं यह सभी नजारत देखकर सभी लोग चौक जाते हैं और कुछ लोग अपने घर से बाहर निकलते हैं वह जहाज की टुकड़े जो आसमान हो भी अपनी जान को गवात बैठते हैं हम आपके लिए बहुत सारी वीडों लाएंगे जोजकी की मिस्ट्री आप भरंडवा मीश्ट्री आप टाटेनिक ईयूक अईसे बहुत सारी वीडियो आयसे बहुत अच्छी लगेंगी इसलिए हम आपके सामय लेकर जरूर आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। झाले के सामय लेकर जरूर आएंगे।